हलो दोस्तो कैसे हो आप सब आप सभी का स्वागत एक बार फिर से आपकी अपने चैनल बन सिधर फैशन पॉइंट में आज हम बात करेंगे धागर तूटने की समयस्था के बारे में बहुत सारे लोगों को ऐसी प्रॉबलम आ रही है कि उनकी जैक F4 में या फिर जैक मशीन मे धागे तूट रहे हैं या फिर इंडरेस्ट्रेल मशीन में बहुत सारे धागे तूट रहे हैं मतलब कोई भी धागा अगर वो यूज करते हैं तो उनका धागा तूटता है मुझे ऐसी कई सारी कमेंट्स आई है जिसमें मुझसे पूछा गया है कि ऐसा क्यों होता है तो उ क्योंकि मशीन में 40 की स्पीड होती है और वो अपन उस हिसाब से मशीन को स्पीड नहीं चलाते हैं क्योंकि अधिक्तम केस में मुझे महिलाओ की कमेंट्स आई है जिसमें मुझसे पूछा गया है कि हमारी मशीन में धागा तूट रहा है तो वो लोग 30 से 35 की स्पीड पर ही मशीन चलाते हैं और वो भी धीरे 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 मशीन चलाते हैं ऐसा नहीं है कि बहुत स्पीड चला रहे हैं और वो चलाते भी है तो बॉबिन भरते हैं टाइम ही वो मशीन को थोड़ी स्पीड करते हैं और उसको मतलब बॉबिन भरते हैं तो क्या करना चाहिए उनक मतलब जादर तर उसमें फास्ट चले थोड़ी 2-4 सेकंड 10 सेकंड फास्ट चले फिर उसको एकदम धीरे करे फिर फास्ट करे फिर धीरे करे तो उससे क्या होगा कि मशीन पूरी मशीन में फ्लो होगा तो उससे क्या होगा कि शटर तक भी ऑईल पहुच जाएगा अब दूसर तो ऐसे केस में आपे न मशीन में थोड़ा सा ओयल शेटर के हिस्से में दे दीजिएगा जैसे कि मशीन को उठा कर हम थोड़ा सा उसमें एक्स्टर ओयल डाल देंगे अपनी हाथ से जो हमारी कुप्पी आती है उसकी मदद से तो भी आपको ये समस्या नहीं आईगी और कभी-कभी जैसे धागा तूटने की ज़्यादा समस्या आ रही है तो आप कुप्पी की मदद से शेटर में ओयल दे दीजिए और शेटर को एक बार चेक कर लिजिए कहीं उसमें कच्रा या फिर पहना पन तो नहीं आगया है अगर पहना पन आगया होगा तो शेटर चेंज कर दीजिए और नहीं आता है तो आप इस तरीके से काम करिए मतलब उसको थोड़ी सी कुप्पी के मदद से ओयल दे दीजिए मशीन में प्रॉब्लम नहीं आएगा और तीसरी प्रॉब्लम आती है मशीन में धागा तूटने की वो उताए लोकल धागा अगर आप इंडरस्टियल मशीन पर लोकल धागा यूज करते हो तो आपको अविसली यह समस्या आनी ही है तो आप लोकल धागा बिलकुल भी यूज ना करें क्योंकि मुझे कमेंट्स में कई बार ऐसा पुछा गया है कि हम मशीन में धागा अच्छा यूज कर रहे है तो यह समस्या क्यों आ रही है तो यह समस्या इसले आती है कि आप 30 से 35 की स्पीड पे 25 की स्पीड पे मशीन को चलाते हैं तो प्रॉपरली जो ओयल है वो काम नहीं कर पाता है मतलब पूरी मशीन में वो नहीं घुम पाता है तो इस कारण से आपको क्या करना चाहिए थोड़ा सा ओयल शेटर में दे दीजिए अपने हाथ से या फिर आप मशीन की स्पीड फूल करिए और 2-3 मिट कले मशीन को एकदम फ्री स्पीड में चलाई है तो उससे यह होगा कि मशीन पूरी ओयल तो मशीन में पूरा ओयल घुमेगा आपके शटर तक के ओयल बराबर पोचेगा और मशीन में धागा तूटने की समय से नहीं आईगी अब Jack F4 में 2 साल से यूज कर रहा हूँ तो उसमें बहुत न के बराबर मेरी मशीन में धागा तूटता है तो आपको देखना है कि मेरी मशीन किस तरीके से काम करती है और किस तरीके से चलती है तो आप एक काम करिए मेरे दूसरे चैनल पर रिजिट करिए जिसका नाम है बंसिदर बुटिक उसमें देखिए कि मैं डिजाइन जब क्रेट करता हूँ तो मशीन कितनी बार धागा तूटती है मैं उसमें कोई कटपिट नहीं करता हूँ अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को कर दीए लाइक चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब और साथ इसाथ में आपकी जो राय है वो कमेंट्स के माद्यम से हमें बताईए और हम उसके उपर आपके राय के उपर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे